Hello and welcome to Maa Saraswati classes. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Railway ALP के साइको टेस्ट से संबंधित, जिसमें ये हमारा पाँच बैटरी टेस्ट जो होने वाले हैं उसमें से एक टाइप होता है मेमोरी टेस्ट का। और ये मेमोरी टेस्ट जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं। आज हम इस वीडियो में इन दोनों तरीकों के जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करने वाले हैं। किस तरीके से आप जल्दी से कम समय में इनको सॉल्व कर सकते हैं वो सारी जानकारी हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले मेमोरी टेस्ट के बारे में आपको कुछ बेसिक जानकारी बताना चाहेंगे। तो मेमोरी टेस्ट जो होता है वो आपको बता दें दो टाइप का होता है। एक कुछ इस टाइप का आपको आकृति दिख रही है, इसमें क्या होता है कि कुछ यहाँ पे आकृतियाँ बनी हुई होती हैं, उनकी आपको स्थिति जहाँ पे वो बने हुए हैं उनकी स्थिति को आपको याद रखना होता है। और फिर यहाँ पे आप एक दूसरा बॉक्स देख पा रहे होंगे, यहाँ पे उसकी स्थिति को, उसकी लोकेशन को आपको बताना होता है। ठीक है, एक दूसरा टाइप भी होता है, उसके बारे में अभी हम जानकारी बताएंगे। उससे पहले जो मेमोरी टेस्ट होता है, इन दोनों टेस्ट के बारे में आपको बता दें कि ये दो सेट में होता है। ठीक है, दो सेट में होता है, या तो दोनों टाइप के क्वेश्चन इसी टाइप के आ सकते हैं या फिर जो दूसरा टाइप है उस टाइप के दोनों सेट आ सकते हैं। और इसमें जो टोटल टाइम मिलता है वो मिलता है आपको आठ मिनट का समय मिलता है, आठ मिनट का आपको समय मिलता है। और दो सेट होते हैं, इस वजह से हर सेट में बारह क्वेश्चन होते हैं, तो बारह बारह क्वेश्चन होकर के आनी आपके टोटल टाइम हो जाता है, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस हो जाते हैं चौबीस। और इन चौबीस क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करने का टाइम मिलता है आठ मिनट। ठीक है, तो यहाँ पे आपको एक पहला सेट जो है वो दिखाया गया है आपको। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टोटल जो आकृतियाँ बनी हुई हैं ये बारह आकृति हैं और इनमें से हर आकृति अपने आप में एक क्वेश्चन है। तो जो आठ मिनट का टाइम मिल रहा था उसमें से चार मिनट का टाइम आप एक सेट के लिए मिलता है। इस चार मिनट में भी क्या होता है कि दो मिनट का समय आपको इस पूरी आकृति को देखने में मिलता है। पूरी आकृति को देखने में, उसकी आकृति की स्थितियों को समझने में, कोई डिफरेंस अगर आकृति में है तो वो समझने में, और बाकी का जो दो मिनट मिलता है वो इनमें आपको उसको आंसर को देने के लिए दो मिनट का ये समय मिलता है। तो इस टाइप से हो जाता है आपका टोटल चार मिनट का टाइम इस टाइप के सेट के लिए, इस टाइप के बारह क्वेश्चन के लिए। अब जो दूसरा टाइप होता है वो आपको यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि दूसरा टाइप यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये कुछ इस टाइप की आकृतियाँ बनी हुई होती हैं और इन सभी आकृतियों के सामने कुछ ना कुछ नंबर्स दिए हुए होते हैं। ये दूसरा टाइप का है। तो इसमें क्या होता है कि जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं वो 21 क्वेश्चंस होते हैं। यहाँ पे आपको बता दे रहे हैं 21 क्वेश्चन एक टाइप के सेट में होते हैं और टोटल ये दो सेट होते हैं। ठीक है, दो सेट होते हैं तो टोटल क्वेश्चंस हो जाते हैं 21 और 21 करके 42। ठीक है, और इन 42 क्वेश्चनों को सॉल्व करने का टाइम मिलता है आपको टोटल 12 मिनट। ठीक है, अब अगर एक सेट की हम बात करें, इस टाइप के Memory Test के एक सेट की अगर हम बात करें तो अब एक सेट में टोटल आपके नंबर ऑफ क्वेश्चंस हुए 21 और इनको सॉल्व करने का टाइम हुआ आपको 6 मिनट। ठीक है, अब इन 6 मिनट में क्या होता है, जो टाइम का डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो कुछ इस टाइप से होता है कि 3 मिनट का समय आपको सभी आकृतियों को देखने के लिए, उनके नंबर्स को याद करने के लिए 3 मिनट का टाइम आपको दिया जाता है और बाकी का जो 3 मिनट आपको बचा हुआ है वो 3 मिनट का टाइम आपको आंसर करने के लिए दिया जाता है। तो इस टाइप से इस टाइप के क्वेश्चंस के जो होते हैं वो 2 सेट होते हैं, तो दो सौ दोनों सेट के नंबर ऑफ जो क्वेश्चंस हो जाएंगे वो 42 हो जाएंगे टोटल, और टोटल टाइम हो जाता है आपका 12 मिनट। अब इनको आपको सॉल्व कैसे करना है वो एक बार हम यहाँ पे सीख लेते हैं। तो अब सबसे पहले हम इस टाइप के जो Memory Test है उसको सॉल्व करते हैं और इसमें एक सेट में मैक्सिमम जो आकृतियां होती हैं वो 12 होती हैं और इन 12 आकृतियों के 12 क्वेश्चन कहे जा सकते हैं। ठीक है, एक बार फिर से आपको बता दे रहे हैं कि इनको आपको टाइम मिलता है 4 मिनट एक सेट के लिए, जिसमें 2 मिनट का समय आपको दिया जाता है उन सभी आकृतियों को याद करने के लिए और बाकी का 2 मिनट का समय दिया जाता है आपको आंसर करने के लिए, वो भी इस टाइप के Memory Test में। यहाँ पे आप कुछ आकृतियाँ देख रहे होंगे, अगर आप इनको काउंट करोगे तो ये जो आकृतियाँ होगी वो 12 आकृतियाँ होगी। ठीक है, एक बार आपको काउंट करके भी बता देते, 1 2 3 4 5 6 7 और यहाँ से नीचे चलेंगे तो 8 9 10 11 और 12। ठीक है, इनको सॉल्व करने का एक सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि आप इस पूरे बॉक्स को दो भागों में डिवाइड कर दीजिएगा, कुछ इस टाइप से, एक ऊपर से लाइन करनी है, एक नीचे से लाइन करनी है, यानी कि इस पूरे बॉक्स को दो भागों में डिवाइड किया आपने, जिसकी वजह से इसके 4 टुकड़े हो गए, पहला, दूसरा और यहाँ पे तीसरा और यहाँ पे चौथा। ठीक है, अगर आप पहले बॉक्स में देखेंगे तो आपको अब कैसे याद करना है, इनको आकृतियों को याद रखने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप बॉक्स को याद रखें और बॉक्स में दी हुई आकृतियों की लोकेशन को याद रखें। पहले बॉक्स में आप देख रहे होंगे 4 टुकड़े कर लिए हमने, आप पहले बॉक्स में देख पा रहे होंगे तो 3 आकृतियां हैं। ठीक है, अब अगर टाइम भी आप अलॉट करना चाहें तो टाइम 30 सेकंड का टाइम इसमें दे सकते हैं आप, 30 सेकंड का टाइम इसमें देख सकते हैं और 30 सेकंड का टाइम इसमें दे सकते हैं और 30 सेकंड का टाइम इसमें दे सकते हैं। चाहे तो 25-25 सेकंड का टाइम दे दीजिएगा, बाकी का जो बचा हुआ आपका 20 सेकंड है उसको एक बार पूरी आकृति को फिर से देखने के लिए आप दे सकते हैं। जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे आप कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको करना क्या है कि अब 30 सेकंड का टाइम देना है और 30 सेकंड में जो आकृतियां आपके इस बॉक्स में बन रही हैं, सॉरी तो उन आकृतियों को याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी मैक्सिमम तीन आकृतियाँ हैं कुछ इस टाइप की। एक यहाँ पे देख सकते हैं, ये एक प्लायर है जो कि वायर कटर पर प्लायर है, एक यहाँ पे कंप्यूटर मॉनिटर है और एक यहाँ पे हाउस बना हुआ है। तीनों की स्थिति को आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। तीस सेकंड आपके पास सफिशिएंट टाइम होता है, तीस सेकंड में आप तीन आकृतियां याद बहुत अच्छे से रख भी सकते हैं। साथ ही साथ इनकी लोकेशन भी आपको याद रखनी है। पहले बॉक्स में आपने क्या क्या याद रखा कि एक प्लायर है, एक मॉनिटर है और एक घर बना हुआ है, ठीक है। इन तीनों की स्थिति भी कुछ इस तरीके से है, यहाँ प्लायर, यहाँ मॉनिटर और यहाँ पे घर। अब हम यहाँ वाले बॉक्स पे, दूसरे वाले बॉक्स पे ध्यान दें तो दूसरे वाले बॉक्स में क्या बना हुआ है। आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि आप चाहें तो उसको पहले यहाँ पे पहला मान सकते हैं, यहाँ पे दूसरा, यहाँ पे तीसरा या यहाँ पे चौथा, जो भी आपको मानना हो। नहीं तो आप बेहतर तरीका है कि एक क्लॉक वाइज या एंटी क्लॉक वाइज जो भी आप चलना चाहें उस तरीके से चलते हैं। यहाँ पे आप एंटी क्लॉक वाइज चल रहे हैं तो ये देख लेते हैं। यहाँ से हमने इस प्लायर को याद रखा, सॉरी इसके पहले हमने घर को याद रखा, फिर फ्लायर को याद रखा, फिर यहाँ पे मॉनिटर को याद रखा। अब इसी दिशा में हम चलेंगे तो यहाँ ध्यान रखेंगे कि इसके यहाँ पे टेलीफोन है और यहाँ पे कुछ गाड़ी बनी हुई है, ठीक है, ये कुछ व्हीकल टाइप बना हुआ है, ये देख लेंगे। अब बाकी की आकृति भी कुछ आपको इसी तरीके से दिखाई गई है। अब तीसरे वाले बॉक्स में आते हैं तो तीसरे वाले बॉक्स में भी उसी टाइप से आपको ध्यान रखना है कि पहले जो बना हुआ है आपका मोटरसाइकिल यहाँ पे बनी हुई है, यहाँ पे कुछ और दूसरी तरीके की गाड़ी बनी हुई है और यहाँ पे एक एम्बुलेंस बनी हुई है, यहाँ पे एक इमारत बनी हुई है जो कि दो मंजिला इमारत है। और इसी टाइप से आप यहाँ जाएंगे तो एक झोपड़ी टाइप घर बना हुआ है जिसकी जो छत है वो बी टाइप में है, ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और फिर यहाँ पे एक गर्ल है जो कि कुछ पढ़ रही है और यहाँ पे देखेंगे तो कुछ और अलग टाइप की इमारत, डिजाइन इमारत बनी हुई है, ठीक है। ऐसे ऐसे करके आपको तीस-तीस सेकंड का समय देना है इनमें और इस तरीके से आप बॉक्स को रख सकते हैं और उसकी डायरेक्शन भी देख सकते हैं जैसे भी आप उसको रखना चाहें। अब आपको दो मिनट टाइम हो गया, दो मिनट बाद आपको आंसर जो है उसको देना होगा आंसर को। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं आंसर देने के लिए जो आपको दिखाया गया है कुछ आकृतियाँ, वही सेम आकृतियाँ हैं। यहाँ पे बारह आकृतियाँ जो थी वो यहाँ पे आकृति बनी हुई है और यहाँ पे बॉक्स खाली है और उसकी लोकेशन को आपको बताना है, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे जो प्रश्न दिया हुआ है उसकी आकृतियों को उस तरीके से नहीं देखना है जिस सीरीज में ये यहाँ पे बने हुए हैं। आपको तो सिर्फ अपने जो दिमाग में आपने पिक्चर जो इमेज बनाई हुई है उस इमेज को आपको ध्यान देना है कि हमारी कौन सी वस्तु कौन सी जगह पे स्थित थी। जैसे हमने देखा था कि जो प्लायर था हमारा, ये वाला प्लायर, भले ही ये सात नंबर क्वेश्चन में है लेकिन ये प्लायर कहाँ था हमारा, यहाँ पे बना हुआ था, राइट। आपको ध्यान होगा यहाँ पे प्लायर बना हुआ था हमारा। हम ऊपर गए थे इसी के जस्ट यहाँ पे, तो यहाँ पे एक मॉनिटर बना हुआ था, तो मॉनिटर आपका दूसरे नंबर का हो जाएगा। यहाँ पे दूसरे नंबर की आकृति, यहाँ पे पहले नंबर की आकृति। और फिर आप गए थे कहाँ, इस तरीके पे डी डी से आपने स्टार्ट किया हुआ था, सॉरी फिर से कर लेते हैं एक बार यहाँ पे कि डी से हमने स्टार्ट किया था तो डी में क्या बना हुआ था, सबसे पहले एक घर बना हुआ था जो कि कुछ इस तरीके की आकृति का था। एक प्लायर यहाँ पे बना हुआ था, दो ऊपर गए थे तो यहाँ पे तीन बना हुआ था, कुछ मॉनिटर बना हुआ था, तो तीन आकृतियाँ आपकी यहाँ हो गई। अब बाकी का दो यहाँ पे बचा हुआ था, तो ये वाला बॉक्स जो था यहाँ पे टेलीफोन बना हुआ था, ये वाला टेलीफोन आप देख सकते हैं तीसरे नंबर का यहाँ पे ये टेलीफोन बना हुआ था, ठीक है। हालांकि ये चौथी नंबर की आकृति है बट हमें नंबर को याद रखना है उस टाइप से, क्वेश्चन के टाइप से, ठीक है। फिर यहाँ पे आए थे तो एक गाड़ी बनी हुई थी और यहाँ पे आप और नीचे चले थे तो नीचे बना हुआ था आपका अलग टाइप की गाड़ी जो कि ये यहाँ पे दिखाई गई है, ये वाली गाड़ी यहाँ पे देख सकते हैं, ये वाली गाड़ी, ठीक है। फिर उसके बाद एक मोटरसाइकिल बनी हुई थी जो कि यहाँ पे बनी हुई थी, ठीक है। इसके बाद एम्बुलेंस बनी हुई थी यहाँ पे बनी हुई थी, एक और दो मंजिला इमारत बनी हुई थी यहाँ पे बनी हुई थी वो, और एक जो घर था झोपड़ी टाइप में था जिसका जो छत था वो वी शेप में था, वो यहाँ पे बना हुआ था। एक लड़की थी जो कि कुछ पढ़ रही थी वो यहाँ पे बनी हुई थी, और एक अलग टाइप की डिजाइनिंग वाली जो आकृति थी वो यहाँ पे बनी हुई थी। बस आपको इसकी क्या करनी है, अब प्रैक्टिस करनी है। अलग जो क्वेश्चन है कुछ इसी टाइप के होंगे आपके पास, उन क्वेश्चंस को जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, शुरुआत में आपको थोड़ी दिक्कत होगी, पर जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर लेंगे उससे ज़्यादा आप बेहतर कर पाएंगे, इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं एक दूसरा जो है डायग्राम यहाँ पे बना हुआ है, कुछ दूसरी आकृतियाँ दी हुई हैं जिनमें आपको क्या है कि इनका लेवल जो है वो थोड़ा बड़ा बड़ा करके आपको लेवल ऊपर करके दिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है। पहले जो क्वेश्चन था वो थोड़ा सा सिंपल सा था, उसमें अलग अलग टाइप की आकृतियाँ बनी हुई थी तो उनको याद करना थोड़ा सा आसान था। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सी आकृतियों में एक जैसी झोपड़ियाँ बनी हुई हैं, बस इनमें फ़र्क क्या है, किसी की छत को डार्क ज़्यादा कर दिया गया है, किसी की खिड़कियों अलग टाइप की बना दी गई हैं, तो किसी में झंडा लगा हुआ है, किसी में अलग टाइप का और डिजाइन है, तो ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी ज़्यादा आप बेहतर कर पाएंगे। यहाँ भी आपको क्या करना है, चार टाइप के भागों में इसको डिवाइड कर लेना है। आप एंटी क्लॉकवाइज चलना चाहें तो एंटी क्लॉक भी चल सकते हैं और क्लॉकवाइज चलना चाहें तो क्लॉकवाइज भी चल सकते हैं। पहला, दूसरा, तीसरा और यहाँ पे चौथा। बस इनकी लोकेशन को आपको ध्यान रखना है और ध्यान रखें कि इनकी आकृतियाँ में थोड़ा सा भी अंतर है तो वो भी याद रखें। जैसे यहाँ पे झंडा बना हुआ है और यहाँ पे इसकी खिड़की जो है वो एक टाइप से है, लेकिन वो थोड़ी सी आयताकार में बनी हुई है। यहाँ पे जो खिड़कियाँ बनी हुई हैं वो दो दो, एक दो छोटी खिड़कियां हैं और एक बड़ी है, जो कि एक बड़ी वाली आयताकार है और जिसका जो कलर है वो ज़्यादा डार्क नहीं किया गया है और बाकी छोटी-छोटी खिड़कियों का कलर भी ज़्यादा डार्क नहीं किया गया। यहाँ पे देखेंगे तो इसमें और अंतर मिलेगा आपको। इसी टाइप से आप इसको याद रखें और जो आपको यहाँ पे बताया है कि चार पार्ट में डिवाइड करके आप सीखें तो बेहतर आप इसको अच्छे से कर पाएंगे।
अब हम यहाँ पे दूसरे टाइप के Memory Test में आ जाते हैं, जो कि आपको एक बार आपको फिर से बता देते हैं यहाँ पे कि इस टाइप के मेमोरी सेट जो होते हैं वो दो टाइप के सेट होते हैं, जिसमें आपको number of total number of questions जो हो जाएंगे वो बयालीस हो जाएंगे, यानी कि एक सेट में इक्कीस क्वेश्चंस हो जाएंगे और इनको आपको सॉल्व करने का टोटल टाइम मिलेगा वो बारह मिनट मिलता है। यहाँ पे बारह मिनट मिलता है, इसलिए हर सेट के लिए ये छः मिनट हो जाएगा और इस छः मिनट में आपको तीन मिनट में ये सारी आकृतियाँ याद रखनी होगी और तीन मिनट में आपको इनके आंसर देने होंगे। ठीक है, तो अब हम एक टाइप का यहाँ पे सेट ले लेते हैं। इस एक सेट में इक्कीस क्वेश्चन मैक्सिमम क्वेश्चन रहते हैं। इनमें क्या होता है कि एक आकृति यहाँ पे देख सकते हैं, उसके जस्ट सामने कुछ नंबर दिया हुआ होता है, उस नंबर को आपको याद रखना होता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, तीन टाइप के इस टाइप से आपको बना लेनी है, पंक्तियाँ टाइप बना लेनी है, सॉरी स्तंभ टाइप बना लेने हैं आपको, और इन स्तंभों को आपको याद रखना है। ठीक है, टोटल टाइम आपको पता ही है कि इसमें आपको टाइम मिलता है तीन मिनट का समय आपको सारी आकृतियों को देखने में मिलता है। आप टाइम को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं पचास पचास सेकंड में, पचास सेकंड इसके लिए, इस टाइप के इस स्तंभ के लिए, पचास सेकंड इस स्तंभ के लिए और पचास सेकंड इस स्तंभ के लिए। बाकी का आपका जो तीस सेकंड बच रहा है उसको आप सब, सबसे लास्ट में इस पूरी आकृति को एक बार फिर से अच्छे से देखने के लिए कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि आपको कुछ नंबर दिया है, कोई आकृति बनी हुई है और उसका जो है कुछ नंबर दिया हुआ है। तो अब आपको यहाँ पे पूरी रो याद करनी होगी। तो आपको पचास सेकंड का समय अपने उस रो के लिए अलॉट करके रखना है। पचास सेकंड में सारी रो और जिसमें जो आकृतियाँ हैं उनके नंबर्स को याद रखना है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एक चूजा है जो कि अंडे को तोड़ के बाहर निकल रहा है और जिसके लिए जो नंबर है वो आपको बारह दिया हुआ है। तो हो सकता है कुछ आकृतियाँ ऐसी रहती हैं तो उनको आप इस नंबर से मैच करके देख सकते हैं, कुछ आकृति उस नंबर से मिलती जुलती हो तो उस टाइप से भी आप देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक दूसरी आकृति और बनी हुई है जिसके लिए छियालीस अंक दिया हुआ है, जो कि दो लड़के हैं जो कि एक कुत्ते को लिए हुए हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं ये छः टाइप दिख रहा है ऐसा कुछ, तो इसको आप छः मान सकते हैं। यहाँ पे और कुछ आकृति अगर मिलती जुलती हो तो उस टाइप से आप बना सकते हैं, उसको भी वैसे उसको मेमोरी में आप जोड़ के रख सकते हैं। जैसे कोई ट्रिक होती है ना, हम ट्रिक बनाते हैं कुछ उसी टाइप से। जैसे अब ये यहाँ पे कुछ टेडी बना हुआ है, इसका जो नंबर है वो फिफ्टी फाइव दिया हुआ है, तो उसको आप टेडी को फिफ्टी फाइव से कुछ लिंक कर सकते हैं। जग है, जग की आकृति को नाइन्टी सिक्स से लिंक कर सकते हैं। और यहाँ पे कुछ बिल्ली कैट बनी हुई है उसको थर्टी नाइन से। और इन सभी को आपको याद रखना है। कुछ थोड़ा समय लगेगा स्टार्टिंग में तो आपको थोड़ी दिक्कत होगी, लेकिन जैसे जैसे आप ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतने जल्दी आपकी जो मेमोरी है उसकी याद रखने की क्षमता और ज़्यादा बढ़ेगी, जिसकी वजह से आप और अच्छे से इसको आ, कर पाएंगे। इनमें आंसर में आप देख पा रहे होंगे। तो अब आपको करना क्या है, कि इस पूरी पिक्चर को याद करने के बाद आपको अब क्वेश्चन के नंबर के सीक्वेंस पर नहीं जाना है, बल्कि आकृति के सीक्वेंस पर जाना है। जैसे मान लीजिएगा हमारी पहली आकृति ये चूजा बना हुआ है, इसके लिए नंबर बारह है। पहले तो हमने सारी आकृतियाँ याद कर ली, फिर इसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन पे आए तो हमने देखा कि चूजा कहाँ बना हुआ है, चूजा बना हुआ है यहाँ पे, और इसके लिए हमने नंबर दे दिया बारह। अब हमने देखा कि दूसरी आकृति हमारी क्या थी, दो लड़के बने हुए थे जो कि एक कुत्ता लिए हुए थे और जिसके नंबर जो नंबर था वो छियालीस वाला नंबर था, ठीक है, ये हमने याद रखा। तो अब यहाँ पे सारी आकृतियों में देखा ये है वो आकृति जिसके लिए छियालीस नंबर दिया हुआ था, तो इसके लिए जो आंसर होगा वो फोर्टी सिक्स आंसर हो जाएगा। अगली आकृति जो थी वो टेडी बनी हुई थी, टेडी के लिए जो नंबर था वो फिफ्टी फाइव नंबर था, तो यहाँ पे टेडी हो जाएगा। नेक्स्ट आकृति जो बनी हुई थी वो जग बना हुआ था, तो अब यहाँ पे हम जग को देख लेते हैं, जग कहाँ गया, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जग बना हुआ है। जग के लिए जो आकृति बनी हुई थी उसके लिए नंबर जो था वो 96 था, वहाँ पे अलॉट किया हुआ था, हाँ, तो यहाँ पे 96 हो जाएगा। सेकंड हमने देखा था कैट बनी हुई थी, कैट के लिए जो नंबर दिया हुआ था वो 39 नंबर कैट के लिए था। तो इस टाइप से आपको क्वेश्चंस को याद रखना है, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस हो सके प्रैक्टिस को ज़रूर कीजिएगा। और बाकी टाइप के जो बैटरी टेस्ट होते हैं वो भी हम आपको अपने वीडियोस के माध्यम से बताने वाले हैं, उनको किस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं वो सारी जानकारी भी हम आपको बताने वाले हैं। और एक बार वो सारे वीडियोस हम आपको बता देंगे, सारे जो बैटरी टेस्ट होते हैं उनको कैसे सॉल्व करना है। इसके बाद हम आपको वीडियोस के माध्यम से प्रैक्टिस करवाने वाले हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ सकते हैं और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिसकी वजह से आपको जो नोटिफिकेशन है वीडियोस की वो मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक कीजिएगा, अपने बाकी के दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कीजिएगा ताकि वो लोग भी अपनी प्रिपरेशन कर सकें। So thank you for watching this video. मिलते हैं नए वीडियो में अगले बैटरी टेस्ट के साथ, जिसमें कुछ और जानकारी होगी कैसे आपको सॉल्व करना है, उन सभी जानकारियों के साथ।